कि यह रोगों को मांक्स बिलकुल भी नहीं मिलेंगे और अपने पोटल पर बस UPLOAD कर देते हैं उसकी इंपोर्टेंस नहीं देते और इसी चक्कर में 90% students NIS open board के अंदर fail हो जाते हैं प्यारवचो आप भी NIS open board के अंदर ना fail हो जाएं आप लोगों को भी NIS open board कम marks ना दे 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 उसके लिए मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बना कर लेकर आया हूँ बस आप लोगों को वो गलती नहीं करनी है जो पहले के students ने की है अभी इनको marks मिलेंगे भी तो ये समझने एक दो नंबर से जाधा इनको नहीं मिलने वाला है क्या है इनकी गलती आईए एक बार विस्तार से देख लेते हैं मैंने एक बच्चे का पोटल यहाँ पर लॉगिन कर रखा है यहाँ पर आप देख पाएंगे सब कुछ रियल वीडियो बना रहा हूं में कीरती नाम की एक स्टूडेंट्स हैं और यहाँ पर मैंने इसका पोटल ओपन कर दिया है इसका मैं एक बार आप लोगों को TMA स्टेटस चेक करके दिखाता हूं इस बच्चे ने अपना TMA अप्लोड किया था 16 जुलाई संदोजर 23 को हिंदी का 15 जुलाई कि इन्होंने किस तरीके से अप्लोड किया है सबसे पहले मैं आपको संस्कृत का ही दिखा देता हूं यह देखिए इनका जो है संस्कृत का पोटल ओपन हो चुका है स्टूरेंट्स पोटल तो यहाँ पर इनका रोल नमबर है नाम है और यह देख़े कॉछन कर दिया है और ये देखिए इन्होंने जो answer लिखा है वो भी बिल्कुल गलत है और एक assignment के अंदर total 6 question solve करने होते हैं तो वो भी मैं आपको यहाँ पर नीचे करकी तरफ दिखाता हूँ ये देखिए question number 5 और ये देखिए ये question question यहाँ पर लिख दिया है और इसका answer नीचे नहीं है यानि के 5 और 6 का answer बच्चे ने नहीं लिखा है और जो upload किया है उसके front page पर इसने कर दी है cutting तो भाई ऐसे में इसको marks नहीं मिलेंगे आईए मैं आपको दूसरा assignment दिखाता हूँ दुबारा से चलते हैं पूरा का पूरा assignment blur है कोई भी question कहां से शुरू हो रहा है answer क्या है सही तरीके से ना तो answer का पता चल रहा है ना question का और यह देखिए प्रशन answer बिल्कुल blur इन्होंने कर रखा है और इनको इस तरीके से assignment upload करने पे marks नहीं मिलेंगे और यह देखिए फिर दुबारे से cutting और question number 6 के अंदर जो है picture paste करना था तो वो भी इन्होंने नहीं किया है तो इस तरीके से इनका यह assignment भी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा और जब checker को आपका assignment समझ में नहीं आएगा कि आपने upload क्या किया है तो आपको marks कैसे मिलेंगे तो अब आईए मैं आपको किसी और बच्चे का portal open करके दिखाता हूँ अब मैंने दूसरे बच्चे का portal open कर लिया है यहाँ पर आप देख पाएंगे पूजा करके है students अब आईए मैं आपको इसका assignment दिखाता हूँ TMA status पर जाएंगे और यहाँ पर उसके सारे upload किये हुए assignment आप देख पाएंगे यहाँ पर आप देख पाएंगे हिंदी 201 और मैं इसे अभी आपको open करके दिखाता हूँ यह देखे assignment upload हो रहा है यह देखे download हो रहा है sorry और यह आपके सामने भी open हो जाएगा तो name पूजा है, enrollment number है, subject है और अब आईए मैं आपको नीचे करके दिखाता हूँ यह देखे जो assignment अभी पिछले बार अभी जो दूसरे students ने upload कर रखा था वो ही assignment same इस पूजा ने भी upload कर रखा है यानि के एक ही assignment को यह सभी students बना कर इसका front page change करके और जो है वो upload कर रहे है तो भाई जो गलती एक students करेगा यह देखिए, यहाँ पर भी गलती कर रखी है और same assignment upload कर रखा है तो जो गलती एक बच्चा करेगा वो ही गलती सभी बच्चे कर देंगे और इस तरीके से यहाँ पर आप लोगों को marks नहीं मिनने वाले जो NIS open board online check करता है तो आप यह समझ लीजिए कि यह जो गलती है जब मैं इस गलती को पकड़ सकता हूँ तो NIS open board वाले जब लाखों जो बच्चों का assignment check करते होंगे क्या वो इस गलती को नहीं पकर पाएंगे क्या तो ऐसी गलती आप लोगों को नहीं करना है एक assignment को copy नहीं करना और जो assignment बनाते समय किसी भी तरह की cutting नहीं करनी है और जो assignment आपको blur भी upload नहीं करना है तो आप जो है copy ना करें बहुत सारे यूटूबर्स हैं आपको assignment sale करते हैं एक assignment बना कर बाकी सभी बच्चों को sale कर देते हैं इस तरीके से किसी बच्चे को marks नहीं मिलते केवल और केवल यूटूबर्स का ही फाइदा इसमें होता है तो आप ऐसी गलती बिल्कुल बना करें अनैस open board के जो teachers होते हैं का admission करते हैं वो भी यही काम करते हैं आप लोगों से charges ले लेते हैं और एक ही assignment जो है वो upload कर देते हैं अब आईए मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि आप लोगों को real assignment कैसे बनाना है और किस तरीके से आपको यहाँ पर save करना है upload करना है सही assignment upload करने का तरीका इस students ने पूजा ने मुझे ये का के sir ये assignment आप हमारे portal से हटा दीजिए, delete कर दीजिए और आप बना कर upload कर दीजिए तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि आप लोग अगर एक बार assignment upload कर देते हैं और आपके assignment को upload किये हुए एक हफते से जादा का time हो जाता है तो आप जो है उसमें को भी changes नहीं कर सकते, यहाँ पर हम मैं दिखाऊंगा, upload TMA पर मैं दुबारा click करता हूँ, और यह देखिए इसका जो option है वो नहीं open होगा यहाँ पर लिखावा क्या हैगा, sorry you cannot download TMA as as there is no assignment available, तो आप जो है दुबारा assignment upload नहीं कर सकते, अब आप लोगों को सही assignment कैसे बनाना है मैं आपको दिखाता हूँ, यह देखिए इस तरीके का आपको एक साफ पेज लेना है और इस तरीके से साफ साफ अक्षरों में font को बढ़ा करते हुए address लिखना है, subject, name लिखना है subject का जो code होता है वो course जो है आपका दसवी में है या बारवी में दसवी में है तो secondary और अगर आप बारवी में है तो senior secondary नाम और endowment number address और उसके बाद study center का जो code होता है वो address आपको पूरा नहीं लिखना जहां पर आप रहते हैं जैसे मोती नगर west दिल्ली तो आपको ऐसे short में लिखना है उसके बाद जब आपका assignment start होगा तो assignment जो है बिल्कुल साफ होना चाहिए सभी अक्षर साफ अक्षरों में दिखने चाहिए और किसी भी तरह की कोई भी cutting नहीं होनी चाहिए यहां पर आप देख पाएंगे जो हमारे teachers assignment बनाते हैं बिल्कुल साफ सुत्री राइबिंग बनाते हैं और इस तरीके से आपको assignment बनाना है और इसी तरीके से अप्लोड भी करना होता है बिल्कुल साफ अक्षरों में लिखना है ताके checker को समझ में आए और question number 6 बहुत सारे students छोड़ देते हैं आपको question number 6 तो करना ही होता है क्योंकि वो compulsory होता है और अगर आप question number 6 को नहीं करेंगे तो आपको marks भी नहीं मिलेगा यह आपको मैंने अभी example दिखाया इस तरीके से जो है हम आप लोगों के लिए assignment complete करके देते हैं तो प्यारे बिच्चो अगर आप NIS open board के वो students हैं जिने exam देना है अपरेल सम्दोजार 24 के अंदर और अगर आप भी new assignment बनवाना चाहते हैं सही assignment बनवाना चाहते हैं copy नहीं चाहते कि आपके साथ भी इस तरह का cheating हो तो आप जो है हमसे assignment बनवा सकते हैं assignment बनवाने के लिए आपको हमें केवल WhatsApp करना है हमारे WhatsApp नमबर 7678696142 पर बाकि आप समझदार हैं इस तरह की गलती आप बिल्कुल भी न करें और अपना जो है TMA status चेक करते रहें क्या आपको यहाँ पर marks मिल गए हैं मिल गए है तो आप मुझे comment करके ज़रू बताएं और अगर आपने यह गलती कर दी है कि आपने cheating कर दिया है या फिर गलत assignment upload कर दिया है तो तुरंत आप मुझे WhatsApp करें मैं आप लोगों की इस problem का solution ज़रू निकाल दूँगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही थैंक यू फर वाचिंग मैं वीडियो